तो दोस्तों ये है Sony W F C five hundred true wireless earbuds और इस ईयरबड में One Side not working का जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी ज़्यादा आ रहा है यूज़र को। तो उसके लिए मैं आप सबको ये प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है वो बताने वाला हूँ कि कैसे आप सब अपना Sony W F C five hundred true wireless earbuds का वन साइड जो not working का जो प्रॉब्लम है उसे आप सॉल्व कर सकते हो। तो One Side not working में होता है क्या है, जैसे कि एक साइड में साउंड आता है और दूसरे साइड में साउंड नहीं आता है। तो इसके क्या कारण है, कैसे आप सबको इसको प्रॉब्लम को जो सॉल्व करना है वो सारी चीज़ें आप सबको बता रहा हूँ मैं इस वीडियो में, तो वीडियो को ध्यान से देखना। तो दोस्तों इसको चेक करने के लिए सबसे पहले आपको चेक करना होगा कि आपका जो ईयरबड है वो चार्ज हो रहा है या नहीं। तो जैसे कि मैं इसके चार्जिंग केस में रख दिया हूँ और यहाँ पे हमारा जो एलईडी लाइट इंडिकेशन है वो कोई भी नहीं चल रहा है, यानी कि अब हमें चेक करना होगा कि चार्जिंग केस में प्रॉब्लम है या ईयरबड में। तो उसके लिए हमें करना क्या है, सिंपली हम सबसे पहले इसके चार्जिंग केस को चार्जिंग केबल से पावर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप चार्जिंग केबल लगाते ही आप चेक कर सकते हो कि चार्जिंग केस में भी लाइट ब्लिंक हो गया है एंड हमारा जो ईयरबड है उसमें भी आप सबको देखने को मिल जाएंगे यहाँ पे येलो कलर का जो लाइट है वो ब्लिंक कर रही है और हमारा लेफ्ट और राइट वाले ईयरबड्स दोनों में ही लाइट ब्लिंक कर रहा है और साथ में चार्जिंग केस में भी लाइट ब्लिंक कर रहा है। तो इसका मतलब हमारा जो चार्जिंग केस है वो भी सही है और हमारा जो ईयरबड है वो भी बिल्कुल सही है, यानी कि वो चार्ज हो रहा है। लेकिन अब हमें ये पता लगना है कि हमारा अगर ईयरबड जो लाइट ब्लिंक कर रहा है लेकिन फिर भी वन साइड में जो साउंड है वो नहीं आ रहा, उसका क्या कारण है। तो दोस्तों उससे पहले मैं आप सबको बता दूं, अगर आपका जो ईयरबड, अगर आपका ईयरबड जो है वो चार्ज ना हो तो उसमें आपको करना क्या है, जिस भी साइड का, जैसे कि जो हमारा चार्जिंग पॉइंट का जो पिन है केस के अंदर, इसे हमने चेक करना है कि हमारा जो पिन है ये फिजिकल डैमेज तो नहीं है, और इस हमारे जो ईयरबड के ऊपर भी जो गोल्डन पॉइंट बने होते हैं चार्जिंग पॉइंट, इसे भी आपने देखना है कि इस पर कोई डस्ट वगैरह तो नहीं है। अगर आपके जो फिजिकल पिन डैमेज है तो आपका जो ईयरबड है वो चार्ज नहीं हो पा रहा होगा, इसलिए आपका जो ईयरबड है वो वर्क नहीं कर रहा वन साइड का, ठीक है। तो आप ये जो चीज़ है ये आप लेफ्ट वाले में भी चेक करना है और राइट वाले भी बड्स में भी चेक करोगे। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना होगा कि आपका जो ईयरबड है वो पहले तो चार्ज होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपका ईयरबड वो चार्ज भी हो रहा है और सब कुछ सही है, फिर भी एक साइड में साउंड नहीं आ रहा, तो उसमें आपको करना क्या। तो दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या, सिंपली अपने Sony W F C five hundred earbuds को RESET कर लेना है। तो RESET कैसे करना है उसके अलावा करना क्या, सिंपली अपने दोनों ही ईयरबड्स को इसके चार्जिंग केस में से बाहर निकाल लेना है। और बाहर निकालने के बाद आपको करना क्या, सिंपली अपने दोनों ही बड्स को अपने हाथों में कुछ इस टाइप से रख लेना है। और यहाँ पे आप सबको एलईडी लाइट इंडिकेशन देखने को मिल जाते हैं और हमारा जो ईयरबड है वो उस पर बटन कंट्रोल है। तो हमें करना क्या, सिंपली इस बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखना है जब तक कि हमारा जो लाइट है वो यहाँ पे येलो लाइट ब्लिंक करके बंद ना हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आप सबके सामने लाइव करने वाला हूँ, आप सब वीडियो को ध्यान से देखना। तो यहाँ पे मैंने दोनों ही ईयरबड्स को एक साथ कंटिन्यू प्रेस करके रखा है और यहाँ पे आप सब चेक कर सकते हो कि जो लाइट है हमारा वो येलो लाइट ब्लिंक करके बंद हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो लाइट है वो ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाएगा। और ये देखिए हमारा जो मैंने अभी तक भी दबा के रखा है, प्रेस करके रखा है, और यहाँ पे जब लाइट ब्लिंक करना स्टार्ट होगा तो हमने अपना हाथ हटा देना है यहाँ से।
तो यहाँ पे हमने अभी भी दबा के ही रखना है, कुछ पाँच से दस सेकंड के बीच में आपने दबा के रखना है। ये देखिए अब जो हमारा जो येलो लाइट ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाए तो अपने अपना हाथ हटा देना। हटाने के बाद देखोगे कि यहाँ पे जो लाइट है वो स्टेबल हो जाएगा और स्टेबल होने के बाद एक कुछ सेकंड के बाद यहाँ पे फिर से ब्लू लाइट ब्लिंक करके बंद हो जाएगा, ठीक है। तो हम वेट करते हैं, एक से दो सेकंड के बीच में हमारा जो येलो लाइट है वो स्टेबल होने के बाद ब्लिंक करके बंद हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा जो ब्लू लाइट है वो भी ब्लिंक किया और ये बंद हो गया। और ऐसा करने के बाद अब आपको करना क्या है, सिंपली हमें इसके चार्जिंग केस में वापस इसे रख देना है। तो यहाँ से मैं इसके चार्जिंग केस को वापस ले आता हूँ और ठीक आप सबके सामने लाइव कर रहा हूँ। और ये स्टेप है RESET करने का, तो आप सब भी अपने ईयरबड को इस तरीके से RESET करोगे तो आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आपका लाइट बंद हो जाए तो उसके बाद आपने करना है कि सिंपली इन दोनों ही ईयरबड्स को इसके चार्जिंग केस में वापस रख देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप सब इस दोनों ही ईयरबड को इसके चार्जिंग केस में रखोगे उसी टाइम आपका जो ईयरबड है वो Sony W F C five hundred earbuds वो RESET हो जाता है। और RESET होते ही आपका जो ईयरबड का One Side not working का जो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। तो अब, अब आपने करना है कि सिंपली इसके चार्जिंग केस में से इसके दोनों ही ईयरबड्स को बाहर निकालो और अपने स्मार्टफोन के साथ या किसी भी डिवाइस के साथ इसको कनेक्ट करके चेक करो। आप चेक करोगे कि इसका जो One Side not working का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप सब अपना Sony W F C five hundred earbuds का One Side not working का जो प्रॉब्लम है उसे आप सॉल्व कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप सबको इससे रिलेटेड और भी कुछ मुझसे पूछना हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं आप सबका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और अगर आप सबको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना, और अगर आप सब हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को SCBRIBE करके बेल आइकन को ऑन कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही लेटेस्ट गैजेट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।